ये लाइन तो आपने कई मर्तबा सुनी होगी कि पहला पत्थर वो मारे जो पापी ना हो, जिसने कभी पाप ना किया हो। लेकिन अब बीच महल में खड़ा है फांसी के तख्ते पर किशन डकैत और malerao के कहे अनुसार अब ये गंगूबा कह देते हैं देवी अहिल्या से पूरे ग्राम वासियों के सामने कि देवी अहिल्या वक्त आ गया है इस पापी को कड़ी से कड़ी सजा देने का और आप इसे मृत्यु दंड दीजिए, क्योंकि जनता यही चाहती है। और जनता अपने मुख से भी कह देती कि हाँ इसे मृत्यु दंड दीजिए। लेकिन अब देवी अहिल्या जो करना चाहती है या जो उन्हें उपयुक्त लग रहा है और वाकई में जो मानवता के हित में होता है, मालवा के हित में होता है, देवी अहिल्या वही कदम उठाती है, मगर तरीका बदल देती है। वो कहती है कि हाँ ये आप सबका पापी है, इसने बहुत पाप किया है और इस किशन नायक को सज़ा मिलनी ही चाहिए, तो जल्लाद की क्या आवश्यकता है, आप लोग आइए, आप में से जो ज़्यादा पीड़ित है, दुखी है, इसकी वजह से आपको अत्याचार सहना पड़ा है, वो आगे आए और इसे फांसी के तख्ते पर लटका दो। जल्लाद की आवश्यकता नहीं है, आपका प्रतिशोध भी निकल जाएगा। अब कोई इंसान जो मालवा की जनता वहाँ पर देखने के लिए आई है, या फिर यूँ कहें कि malerao होलकर और गंगूबा ने जिनको बुलाया है, वो लोग अब कोई भी अपना मुख ऊपर नहीं करता, हाथ नहीं उठाता कि वो इसे मृत्युदंड देगा, वो जल्लाद का काम करेगा नहीं। और देवी अहिल्या यही चाहती थी कि कोई भी आगे ना आए, क्योंकि कोई भी नहीं चाहता कि उनमें से किसी अपने को या किसी एक को सजा हो इस प्रकार की। तो आने वाले एपिसोड में हम देखेंगे देवी अहिल्या का ये तरीका जनता का तो समझ में आ गया है, जिससे सांप भी मर गया और लाठी भी नहीं टूटी, लेकिन क्या malerao समझ पाएगा?